Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. दोस्तों, अगर पति का कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो, जिसका पता चलने के बाद पत्नी अपना ससुराल का घर छोड़कर कहीं और शिफ्ट हो जाती है, तो क्या इस आधार पर पति अपनी पत्नी से तलाक ले सकता है? कुछ इसी तरह का मामला आया छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में। क्या था ये मामला, जानेंगे सब कुछ। आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने अपना एक अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि अगर पत्नी इस कारण से अपने पति का घर छोड़ देती है कि पति का कहीं पर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, तो इसे पत्नी का परित्याग करना नहीं माना जाएगा, क्योंकि उस घर में रहकर उसे कई तरह की मानसिक यातनाओं का सामना करना पड़ता है। तो इस आधार पर पति पत्नी से तलाक नहीं ले सकता। आज हम बात कर रहे हैं केस उत्तम राम वर्सेस श्रीमती कयासोबाई केस के बारे में, और इस केस की सुनवाई जस्टिस गौतम भादुड़ी और जस्टिस रजनी दुबे की बेंच कर रही थी। हाई कोर्ट में पति ने फैमिली कोर्ट के एक आदेश के खिलाफ याचिका दायर की थी। फैमिली कोर्ट ने पति की तरफ से दायर उस केस को खारिज कर दिया था जिसमें उसने परित्याग के आधार पर तलाक की डिक्री दिए जाने की मांग की थी। पति ने फैमिली कोर्ट में ये दलील दी थी कि उसने 27 साल पहले हिंदू रीति रिवाज से शादी की थी, लेकिन पिछले 25 सालों से उसकी पत्नी ने उसका परित्याग कर रखा है, वो अलग रहती है। लेकिन दूसरी ओर पत्नी ने ये दलील दी कि पति ने एक महिला को अपनी पत्नी के रूप में रखा हुआ है और उसे अपने पैतृक गांव में रहने के लिए कहा था, इसलिए उसके अत्याचारों से बचने के लिए उसे मजबूरन अपने पैतृक गांव में रहना पड़ा। इसी बात पर फैमिली कोर्ट ने पति की याचिका को खारिज कर दिया, जिसके बाद ये केस आया हाई कोर्ट के सामने। हाई कोर्ट ने सभी तथ्यों को ध्यान से पढ़ा, जिसमें उन्होंने ये माना कि उनकी तीन बेटियां हैं। कोर्ट ने कहा कि ऐसी कंडीशन में पत्नी द्वारा पिछले 25 सालों से उसका परित्याग करने का प्रश्न पूरी तरह से गलत है। कोर्ट ने देखा कि पति ने इस बात को स्वीकार किया कि उसने एक दूसरी महिला को पत्नी के रूप में रखा हुआ है और उस रिश्ते से उसके दो बच्चे भी हैं। कोर्ट ने कहा कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के प्रोविज़न के अनुसार पहली शादी के दौरान दूसरी महिला को रखना अवैध है, इसलिए इस मामले के तथ्यों और कंडीशन पर ध्यान देते हुए कोर्ट ने ये माना कि पत्नी ने पति का परित्याग नहीं किया है और इस आधार पर पति को तलाक की डिग्री पारित नहीं की जा सकती, इसीलिए कोर्ट ने पति की अपील को खारिज कर दिया। तो फ्रेंड्स, ये था छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का एक लेटेस्ट जजमेंट डाइवोर्स की कंडीशन को लेकर। होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।